Hello friends, welcome to Examgad. साथियों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए है, क्योंकि यह बहुप्रतीक्षित केस जो बीएड बनाम बीटीसी लगभग दो वर्षों से ये केस चल रहा था, कल 12 तारीख को 10, 11, 12 लगभग तीन दिन से लगातार इसकी सुनवाई चल रही थी सुप्रीम कोर्ट में और इसका ऑर्डर रिजर्व कर लिया गया है। और साथियों, कल, कल जो है बीएड की तरफ से धाकड़ वकील पीएस पटवालिया सर ने बहुत ही धाकड़ आर्गूमेंट किया और केरल का हवाला देते हुए कि केरल में प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एक से पाँच तक बीएड एलिजिबल है और बहुत सी बातें की, जैसे कि राजस्थान का, जैसे बीएड बीएसटीसी के जो वकील थे, इन्होंने राजस्थान का हवाला देते हुए कि हाई कोर्ट ने वहाँ के एक से पाँच तक में बीएड को रद्द कर दिया गया है, बीएड वाले वहाँ नहीं बैठ सकते हैं। तो दोनों वकीलों में कल बहुत बढ़िया आर्गूमेंट हुआ और लास्ट में जो है डिसीजन को, ऑर्डर को रिजर्व कर लिया गया है। खैर, अभी ऑर्डर तो सुनाया नहीं गया है, इसकी मियाद नब्बे दिन की होती है, नब्बे दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट, कोर्ट को ऑर्डर सुनाना पड़ता है। उसके बीच में सुप्रीम कोर्ट ने दोनों वकीलों को अपने लिखित आर्गूमेंट, जितने भी आर्गूमेंट वो लोग किए थे उसका लिखित ब्यौरा मांगे हैं और यह लिखित ब्यौरा शुक्रवार तक जमा होगा। तो आने वाले शुक्रवार तक सारे लिखित ब्यौरे जो है, जितने भी आर्गूमेंट हुए हैं इन दिन, दो तीन दिनों में, यह लिखित ब्यौरा जमा किया जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि शुक्रवार तक ही जमा हो, यह जमा होना तेरह तारीख दिनांक, आज की ही दिनांक से जमा होना शुरू हो गया है। तो लगभग यह माना जा रहा है कि सोमवार और मंगलवार तक यह सारे तथ्य जमा हो जाएंगे, वहाँ पर लिखित प्रमाण जो हैं। उसके बाद हम लोगों का बीएड और बीटीसी का जो ये केस चल रहा है, यह जो इसका ऑर्डर जो है बहुत ही जल्द सुना दिया जाएगा, क्योंकि साथियों इसमें बहुत से ऐसे इतने बच्चों का भविष्य फंसा हुआ है, इसलिए कोर्ट जो है इस आदेश को रोक नहीं सकता है बहुत दिनों तक। और खुशखबरी ये भी है कि साथियों कल कपिल सिब्बल सर नहीं आए थे, जो कि बी एस टी सी की तरफ से केस लड़ रहे हैं, बीटीसी की तरफ से। कपिल सिब्बल सर के ना आने से पी एस पटवालिया ने कल जो धमाकेदार आर्गूमेंट किया था, उससे यह मानकर चला जा रहा है कि 80 परसेंट नब्बे परसेंट है कि बीएड वालों की जीत पक्की हो गई है। लेकिन यहाँ पर कुछ बीएड वाले और बीटीसी वाले हमारे चैनल पर कमेंट कर रहे हैं कि सर कौन जीतेगा कौन हारेगा। तो साथियों इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने बीएड वालों का पक्ष ले रहा हूँ ना मैं बीटीसी वालों का पक्ष ले रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि अगर दोनों लोग एलिजिबल हो रहे हैं एक से पाँच में, वन टू फाइव में अगर दोनों लोग एलिजिबल हो जा रहे हैं तो कोई बुराई की बात नहीं है। जो मेहनत करेगा वही जो है जॉब पाएगा साथियों। इसलिए हम लोगों को अपना समय ना बर्बाद करते हुए पढ़ाई पे ध्यान देना है। और बीएड वालों के लिए खुशखबरी यही है कि कल जो पीएस पटवालिया सर ने वहाँ पे आर्गूमेंट किया था, इससे जो है वहाँ के जज साहब बहुत सहमत दिखे और उन्होंने जो अपने तथ्य रखे थे वहाँ केरला का जो है तथ्य रखे थे कि केरला में जो है वन टू फाइव में वैलिड है, और पी एस पटिवाली सर ने ये भी बोला कि अगर प्राथमिक नहीं माना जाता है, एक से पाँच को प्राथमिक आप मान रहे हैं, लेकिन एक कक्षा एक से लेकर पाँच आठ तक भी तो प्राथमिक माना जाता है। तो छः से आठ में अगर बीएड वालों को मान्य कर रहे हैं, इसका मतलब वो भी प्राथमिक पढ़ा रहे हैं। जब प्राथमिक में छः से आठ तक वो पढ़ा रहे हैं तो क्या जो है एक से पाँच तक नहीं पढ़ा सकते हैं? बिल्कुल पढ़ा सकते हैं, क्योंकि छः से आठ को भी हम उच्च प्राथमिक बोलते हैं, उच्च प्राइमरी, तो प्राथमिक को भी हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि एक से लेके आठ तक को हम प्राइमरी बोल सकते हैं। तो उन्होंने कल कई तथ्य ऐसे रखे थे, आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ को और एन ई पी दो हज़ार बीस को, सारे कुछ जितने भी तथ्य थे सब वो बी एस टी सी वाले वकील और बी एड वाले वकील सारे तथ्यों पर डिस्कस हुआ। और फाइनल डिसीजन कल ये लग रहा था, जब कल कोर्ट की सुनवाई चल रही थी, कि इसमें बीएड वालों की जीत पक्की है। तो बीएड वाले छात्र बिल्कुल भी निराश और हताश ना हो और अपनी तैयारी करते रहें। यह नब्बे परसेंट मानकर चलिए कि बीएड वालों की जीत पक्की हो चुकी है। और ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे ही ऑर्डर आएगा मैं आप लोगों को तुरंत बताऊंगा। सबसे पहले ऑर्डर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या ऑर्डर आया है, इसलिए चैनल पर जुड़े रहें और वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद साथियों।